कोरोना पूरे देश भर में महामारी बन चुका है जिसकी वज़े से भारत में अब तक 428 पॉजिटिव संक्रमित पाए जा चुके हैं ऐसे में देश के 80 जिलों को लाउडाउन कया जा चुका है दिरसल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रविवार को पूरे देश भर में जनता कर्फियू रखा गया था लिकने जरान कई लोगों ने इसका पालन नहीं किया और रोड पर निकल गए जिसके वज़े से प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी ने इस पर नाराज गीज जाहिर की साधिकेंद्र सरकार ने राज्यू से कहा है कि लॉकडाउन को सक्ती से लागू करे और इसका पालन नहीं करने वालों पर सक्त कानूनी कारवाई करे जानकारी के मताबिक सरकार ने कहा कि लॉकडाउन के तहट जरूरी सेवाइं मिलती रहेंगी लेकिन लॉकडाउन का पालन नहीं करने वालों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी इसके तहट 6 महिने की जेल भी हो सकती है साथ ही एक हजार रुपए का जुर्माना भी लग सकता है या फिर दोनों ही हो सकता है इसकी जानकारी कतिकारिक बयान में सुमवार को की गई है आपको बता दे कि अभी तक 80 जिलों को 31 मार्ज तक लॉकडाउन करने का फैसला किया है लेकिन इस दरान जरूरी सेवाएं भी मिलती रहेंगी सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेश दे बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स